आइए दोस्तों, आज हम Surface Chemistry डिस्कस करने जा रहे हैं। चाहे IIT JEE हो, NEET हो या फिर हायर एग्जाम हो, कम से कम एक सवाल आपको जरूर मिलता है। और cbse बोर्ड हो, hbse बोर्ड हो, कोई भी बोर्ड हो, उसके लिए तो बेहद इंपॉर्टेंट चैप्टर है। बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन इसकी डेली लाइफ में भी, इंडस्ट्री में भी बहुत काम आता है और बहुत ही आसान चैप्टर भी है। आइए डिस्कस करते हैं Surface Chemistry. Surface Chemistry का मतलब है कोई भी प्रोसेस सरफेस पे होगी और उसमें chemistry इन्वॉल्व होगी, यानी कि ऐसी chemistry जो सरफेस पे हो रही होगी। ठीक है जी। अब इसको कैसे क्लासिफाई करते हैं इसके बेस पे, सबसे पहले Surface Chemistry हम पढ़ते हैं as a process, as a phenomenon. ठीक है जी। दूसरी बात, ये थी पहली बात। दूसरी बात, Surface Chemistry हम पढ़ते हैं किसमें? सॉल्यूशन में पढ़ते हैं जी। किसमें पढ़ते हैं जी? सॉल्यूशन में। और थर्ड बात क्या है, Surface Chemistry हम डिस्कस करते हैं किसमें? रिएक्शंस में भी। किसमें जी? कोई भी केमिकल रिएक्शन है। अब Surface Chemistry as a process की जब मैं बात करूंगा, जब टॉपिक का नाम दिया जाता है एडजॉर्प्शन। क्या नाम दिया जाता है जी? एडजॉर्प्शन। आज यही डिस्कस करेंगे डिटेल में। क्या नाम देंगे? एडजॉर्प्शन, यानी कि सरफेस पे क्या हो, एक फिनोमिना की तरह हो, प्रोसेस की तरह हो, उसे बोलेंगे एडजॉर्प्शन। अब Surface Chemistry जब सॉल्यूशन में पढ़ी जाती है तब टॉपिक का नाम क्या दिया जाता है? तब बोला जाता है कोलोइड्स। क्या बोला जाता है जी? कोलोइड्स। जब Surface Chemistry किसी रिएक्शन में पढ़ी जाती है तब टॉपिक का नाम होगा कैटालिस्ट। ठीक है जी। Surface Chemistry इन तीन प्रोसेस में पढ़ी जाती है, तीन जगह पे पढ़ी जाती है, यानी कि इस चैप्टर को हमने तीन पोर्शन में डिवाइड कर लिया। पहले एडजॉर्प्शन पढ़ेंगे, उसके बाद सेकंड पार्ट में कोलोइड्स पढ़ेंगे और लास्ट में कैटालिस्ट पढ़ेंगे। कैटालिस्ट में बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बताई जाएंगी। ठीक है जी, जो केमिकल रिएक्शन में बहुत काम आएगी, ऑर्गेनिक में बहुत काम की चीजें आएंगी। ठीक है जी, ये था जनरल इंट्रोडक्शन की हम इस चैप्टर में पढ़ने क्या जा रहे हैं। अब पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि एडजॉर्प्शन क्या होता है, ठीक है जी, और कैसे प्रोसेस ही आगे चलती है। तो सबसे पहले इसी को डिस्कस करते हैं कि व्हाट इज एडजॉर्प्शन। आप सभी लोगों को पता होगा, पूछा जाए कि एडजॉर्प्शन क्या है तो आप एक वर्ड बोल देते हैं, adsorption is a surface phenomenon. लेकिन ध्यान रखें, ये इसकी डेफिनेशन नहीं बता रहे आप लोग, आप इसकी प्रॉपर्टी बता रहे हैं। तो डेफिनेशन क्या होगी? मान लीजिए जब मैं एडजॉर्प्शन डिफाइन करने जाऊंगा, क्या है जी एडजॉर्प्शन? आप लोगों को दो चीजों का पता होना चाहिए, दो नाम आपने सुन रखे होंगे, क्या? एक एडजॉर्बेट, क्या है जी? एडजोरबेट। और दूसरा नाम आपने सुना होगा एडजोरबेंट। क्या नाम है जी? एडजोरबेंट। इन दोनों का आपको पता होना चाहिए कि एडजोरबेट क्या है और एडजोरबेंट क्या है। देखिए बहुत आसान है। मान लीजिए ये मेरे पास कोई भी सॉलिड पार्टिकल है, क्या है जी? सॉलिड का पार्टिकल है, और ऊपर इसके गैस घूम रही थी और कुछ गैस यहां पे आके बैठ गई है। जो पहले से प्रेजेंट था वो क्या है? वो है जी, उसको बोलेंगे एडजोरबेंट। क्या बोलेंगे जी? एडजोरबेंट। और जो आके बैठे हैं क्या थे? ये था सॉलिड जी। क्या था जी ये? सॉलिड। और ऊपर ये क्या है जी? ये है जी गैस। जो गैस के पार्टिकल इसके ऊपर आके बैठे हैं इन्हें क्या बोला जाएगा? इन गैस पार्टिकल्स को इन्हें बोला जाएगा एडजोरबेट। क्या बोला जाएगा जी? एडजोरबेट। बहुत आसान है जी, सुनिएगा। गैस के पार्टिकल आके बैठे किसी सॉलिड के सरफेस पे, लिक्विड पे भी बैठ सकते हैं, लेकिन हमने यहां पे सॉलिड और गैस का लिया है एग्जाम्पल। तो हाइफन या स्लैश द्वारा दिखाते हैं ना, तो हम लिख सकते हैं इसमें गैस और सॉलिड। तो अब जनरल बात यह थी, जो आके बैठा है, बैठ किसको बोला गया? गैस को, कि सरफेस पे आके बैठ, ये सॉलिड है, इसके सरफेस पे आके बैठ, बेट, बैठ, बेट, यानी कि बेट का मतलब ही क्या है? बैठ। बाहर जो मॉलिक्यूल घूम रहे थे वो बैठेंगे, वो क्या है? एडजोरबेट। और जिस पे बैठेंगे वो चीज बेंट हो जाएगी, उसका नाम एडजोरबेंट। ठीक है जी। अब ये पार्टिकल कहां पे आ गए, एक्यूमुलेट हो गए, इकट्ठे हो गए, कहां पे? ये क्या है जिसका सरफेस। क्या बोलेंगे जी? सो सरफेस। सरफेस पे पार्टिकल का इकट्ठा होना क्या कहलाएगा? एडजॉर्प्शन कहलाएगा। तो क्या डेफिनेशन हुई जी? देखो डेफिनेशन देखो जी, the accumulation, accumulation of, यहां पे देखो जी कौन से पार्टिकल? गैस के। एक्यूमुलेशन ऑफ गैस पार्टिकल्स या फिर गैस मॉलिक्यूल्स आप लिख सकते हैं, गैस पार्टिकल्स या मॉलिक्यूल्स लिख देते हैं, molecules on the surface of, on the surface of solid.
या फिर ऑन the surface of क्या लिख सकते हैं आप, adsorbent. This process is called adsorption. क्या है जी? This process is called adsorption. इस प्रोसेस को एड्सॉर्प्शन कहा जाएगा कि मान लीजिए ये सॉलिड है, इस पे कोई गैस आके बैठ गई है और वो क्या करेगी, यहां पे कंसंट्रेशन बढ़ा देगी। उस प्रोसेस को क्या बोला जाएगा, एड्सॉर्प्शन। यानी कि एक्सेस कंसंट्रेशन कहां पे है जी, एक्सेस कंसंट्रेशन, एक्सेस मतलब ज्यादा कंसंट्रेशन कहां पे है, सरफेस पे है जी। कहां है जी, सरफेस पे। अब सुनिएगा एड्सॉर्प्शन क्या, ये इसकी क्या है, प्रॉपर्टी है। अब सबसे पहले क्या करेगा, ये सॉलिड है और ये गैस है, इनके बीच में लगेगी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। क्या लगेगी जी, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। इंटरेक्ट करेगा और ये पार्टिकल को खींचेगा और सरफेस से बैठाएगा और इसको रिटेन करेगा, रिटेंशन लगेगा। यानी कि सबसे पहले लगेगा इन पार्टिकल के बीच में फोर्स ऑफ इंटरेक्शन, फिर पार्टिकल सरफेस पे आएंगे, रिटेन करेगा, रिटेंशन, यानी कि attraction followed by retention, retention बोल सकते हैं। उस प्रोसेस को बोला जाएगा एड्सॉर्प्शन। उस प्रोसेस को क्या बोला जाएगा जी, एड्सॉर्प्शन। एड्सॉर्बेट क्या है, एड्सॉर्बेंट क्या है, ये समझ में आ गए होंगे। दोबारा फिर से सुनिए, एड्सॉर्बेट कौन, बेट मतलब बैठ, कौन बैठ, गैस के मॉलिक्यूल को बोला गया कि आके बैठ, जो बाहर से आके बैठ रहे हैं पार्टिकल वो एड्सॉर्बेट, और जिस पे यानी कि सॉलिड पे बैठ रहे हैं उसको बोला गया है एड्सॉर्बेंट। और एक्यूमुलेशन ऑफ पार्टिकल, इकट्ठे होना किसी भी पार्टिकल का सरफेस पे, उसे क्या बोला गया है, एड्सॉर्प्शन। ठीक है जी। अब सुनिएगा और भी कमाल की बात, यह है था जी एड्सॉर्प्शन। आपने एक वर्ड और सुना होगा, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं जी एब्जॉर्प्शन। क्या बोलते हैं, एब्जॉर्प्शन। आय हाय हाय मजा आएगा तो देखो एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन का मतलब क्या होता है, ये कोई भी पार्टिकल कुछ भी मान लो, इसमें एक्स वाई चीज कुछ भी डाल लो, अगर ये पार्टिकल अंदर चले गए, कहां चले गए, अंदर, अंदर को बोलेंगे बल्क। क्या बोलेंगे जी, बल्क। अगर कोई स्पीसीज बल्क में ट्रेवल करती है उस प्रोसेस को बोला जाएगा एब्जॉर्प्शन। पार्टिकल का बल्क में ट्रेवल करना, यानी कि आप ये बात तो मान ही लोगे, मान लीजिए क्या था, ये सॉलिड था और यहां पे गैस आके बैठी थी, और गैस आके बैठी थी, इसे टच करेगी, क्या करेगी, टचिंग टचिंग होएगी, इसके सरफेस पे बैठ जाएगी, और फिर अगर ये गैस इसके अंदर चली गई, क्या कर गई, अंदर चली गई, घुस गई, बल्क में ट्रेवल कर गई, तो इसी प्रोसेस का नाम होगा एब्जॉर्प्शन। क्या नाम होगा, एब्जॉर्प्शन। इसमें देखो एक्सेस कंसंट्रेशन कहां, एक्सेस कंसंट्रेशन कहां, इसमें एक्सेस कंसंट्रेशन कहां थी? सरफेस पे। इसमें एक्सेस कंसंट्रेशन कहां, ज्यादा कंसंट्रेशन कहां? आप सोचोगे बल्क में, भूल जाइए, ये गलतफहमी मत पालिए, एक्सेस कंसंट्रेशन होती ही नहीं है। इसमें होगा यूनिफॉर्मली, क्या है जी? Uniformly distribution of particles, uniformly distribution. इसमें नॉन यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन बोल सकते हैं, यानी कि सरफेस पे तो आके बैठे थे, इसमें अंदर ट्रैवल नहीं करे थे। इसमें अंदर ट्रैवल करेंगे, बल्क में ट्रैवल करेंगे, लेकिन वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होंगे, ये नहीं कि एक जगह इकट्ठे होंगे, इसमें एक जगह इकट्ठे हुए थे, that is surface पे। ठीक है जी। इसकी रेट की बात की जाए कि एड्जॉर्प्शन में रेट क्या होगी, एड्जॉर्प्शन में रेट होगी यूनिफॉर्म रेट। कौन सी रेट? यूनिफॉर्म रेट होगी। ठीक है जी। और इसमें रेट क्या होगी? सॉरी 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 सॉरी, इसमें रेट होगी जी यूनिफॉर्म, इसमें रेट होगी क्या जी? यूनिफॉर्म। और इसमें रेट होगी नॉन यूनिफॉर्म। ये बाद में बताऊंगा नॉन यूनिफॉर्म में कैसा ग्राफ आएगा, कैसा ग्राफ आता है, zero order, first order, one और जीरो के बीच में ये फॉलो किया जाएगा, वो बाद की बातें हैं, थोड़ा चैप्टर आगे चलेगा तब इसकी चर्चाएं होंगी। इसमें क्या था? यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड था, इसमें यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं था, सरफेस पे पार्टिकल क्या थे? ज्यादा थे। एक और कमाल की बात सुनिएगा, कमाल हो जाएगा, गजब, मतलब बेहतरीन बात है ये तो। मैंने क्या बताया फिर से बताता हूं एक बात, और फिर आप बहल जाएंगे और गड़बड़ फिर से आप कर जाएंगे, लेकिन सुनिएगा। मैंने कहा कोई भी सॉलिड लिया हमने, ठीक है जी, उस पे गैस आके बैठी, यहां पे क्या करेगी? इंटरेक्ट किया, किया जी, इंटरेक्ट किया, यहां पे आके बैठा, इस बैठने को ही हमने क्या बोल दिया, मान लीजिए इसको बोला है जी एडजॉर्प्शन। क्या बोला जी? एडजॉर्प्शन। अगर ये बल्क में ट्रैवल कर जाए पार्टिकल, यही पार्टिकल अंदर घुस जाए, अंदर घुस जाए, तो उसे क्या बोला जाएगा? इसे बोलेंगे जी एब्जॉर्प्शन। सुनिएगा, अरे रे रे, क्या बोलेंगे? एब्जॉर्प्शन। अब सुनिए, क्या एब्जॉर्प्शन का हमेशा प्राइमरी स्टेप एडजॉर्प्शन होता है? फिर से सुनिए, क्या एब्जॉर्प्शन का हमेशा प्राइमरी स्टेप एडजॉर्प्शन होता है? आप सोचेंगे हाँ, बट उत्तर है नहीं। सुनिए क्यों। आपने सोचा पार्टिकल पक्का इस पे सरफेस पे इंटरेक्ट करेगा और फिर अंदर जाएगा, ना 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 ना, ऐसा नहीं है।
अगर ऐसा होता, देखो पहले मैं बताता हूं क्यों नहीं होता। देखिए अगर इसका पोरस साइज बड़ा होता, क्या होता, बड़ा। मान लीजिए, देखो देखो देखो, मान लीजिए कोई गेट है, को कम, कमरा है, कोई कहीं भी आप जा रहे हैं, कोई दरवाजा है, आप उसके टच होके जा रहे हैं, आपने टच किया, आप उसके सरफेस पे थे, तो सरफेस पे क्या था, एड्जॉर्प्शन। आप उसके अंदर चले गए, बल्क में चले गए, वो क्या था, एब्जॉर्प्शन। बट ये जरूरी नहीं है दरवाजे का साइज बहुत बड़ा हो, गेट डोर बहुत बड़ा हो, आप उसे बिना टकराए अंदर घुस जाएं तो डायरेक्ट क्या होगा, एब्जॉर्प्शन होगा, उसमें एड्जॉर्प्शन हुआ ही नहीं। इसमें कैसे होता है सुन लीजिएगा। ओए होए होए होए, कमाल की बात है। अगर इसमें पोरस साइज क्या है जी, पोरस साइज, पोरस साइज बड़ा होता और इसमें कोई भी स्पीसीज आके यहां चली जाती सीधी, और यहां पे क्या होती, देखो देखो देखो, अगर इसका पोरस साइज बड़ा होता, इसके टकराए बगैर सीधा कहां ट्रेवल कर जाती, बल्क में ट्रेवल कर जाती, तो डायरेक्ट क्या होता, एब्जॉर्प्शन, वहां एड्जॉर्प्शन नहीं होता। अरे वहां एब्जॉर्प्शन होता, एड्जॉर्प्शन नहीं होता। It means that क्या हुआ, एब्जॉर्प्शन का एड्जॉर्प्शन प्राइमरी स्टेप हो भी सकता है और नहीं भी, depending upon the porous size. Pore का साइज देखा जाएगा कितना है। अगर पोर का साइज छोटा है, पोर का साइज स्मॉल है, वो इस पे इंटरेक्ट करेगा, इंटरेक्ट करेगा तो एड्जॉर्प्शन होगा, फिर बाद में एब्जॉर्प्शन होगा। ठीक है, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि ये कहां से लेके आया बात, कैसे क्या हुआ, सुनिएगा। आपने एड्जॉर्प्शन सुना होगा, उसके बाद आपने डिजॉर्प्शन भी सुना होगा। ये तो एनसीईआरटी की कहानियां हैं, स्टार्टिंग में एनसीईआरटी से चलेंगे और धीरे धीरे लेवल देखना बहुत ऊपर जाएगा। डिजॉर्प्शन क्या लिख दिया रे, डिजॉर्प्शन आपने सुना होगा। डिजॉर्प्शन क्या है, अगर यहां पे कंसंट्रेशन बढ़ी बढ़ी, सरफेस पे कंसंट्रेशन बढ़ती चली गई, ली चैटलियर कहता है ए से प्रोडक्ट बी बन रहा है, रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जा रही है। रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में कब जाएगी, जब किसकी कंसंट्रेशन, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन ज्यादा, तो रिएक्टेंट किसमें कन्वर्ट होगा, प्रोडक्ट में, यानी कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। कहां जाएगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। अगर यहां पे जो प्रोडक्ट फॉर्मेशन है उसकी कंसंट्रेशन ज्यादा होगी, वहां प्रेशर गैस कुछ भी मान लीजिए ज्यादा है किसी भी तरीके का, यह डिटेल में पढ़ा रखा है कहां पे, कहां पे पढ़ा रखा है ये? अरे ये आता हुआ, अरे ली चैटलियर वगैरह यार इक्विलिब्रियम में पढ़ाया था यार। तो यहां पे क्या होगा, फॉरवर्ड डायरेक्शन में गई, अगर यहां पे कंसंट्रेशन ज्यादा हो गई तो क्या करने लग जाएगी, रिएक्शन बैकवर्ड में जाएगी। कहां पे जाएगी रे? अरे है, है बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगी, बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। It means ये पार्टिकल यहां से उठ के भागना स्टार्ट कर देंगे और इसी को बोला जाता है डिजॉर्प्शन। क्या बोला जाता है? डिजॉर्प्शन। सुनिए क्या था, ये था जी सॉलिड, कैसे छाप लो सॉलिड है, और उस पर गैस आके बैठ गई, गैस सरफेस पे आके बैठ गई, और जैसे गैस आके बैठी मैंने उसको हीट कर दिया। क्या कर दिया? हीट आया है गर्माहट के साथ, और हीट करते ही गैस के मॉलिक्यूल भागना स्टार्ट कर देंगे, और गैस के मॉलिक्यूल भागेंगे तो यहाँ पे एड्जॉर्प्शन था, वो पहले एड्जॉर्प्शन था, अब भागेंगे तो एड्जॉर्प्शन नहीं रहेगा, तो उस प्रोसेस को क्या बोला जाएगा? डिजॉर्प्शन। यानी कि बैकवर्ड डायरेक्शन में जो मूवमेंट हो जाए एड्जॉर्प्शन के बाद उसे बोला जाएगा डिजॉर्प्शन। अब सुनिएगा, अगर यहां पे बैठने के बाद पार्टिकल हमेशा बल्क में ट्रेवल करते, it means absorption का हमेशा प्राइमरी स्टेप एड्जॉर्प्शन होता, तो यहां पे टच करने के बाद टचिंग टचिंग होइंग then अंदर जाएंगे, यानी कि टच होने के बाद पार्टिकल कहां पे जाता, यहां पे ट्रेवल करता रे, कहां पे रे, बल्क में ट्रेवल करता। अगर पार्टिकल बल्क में ट्रेवल करता तो दुनिया में डिजॉर्प्शन नाम की टर्म ही नहीं आती। देखिए बात तो बड़ी कमाल की है, बट आप कई बार गौर नहीं कर पाते। ठीक है जी, ये कमाल की बात आपको पता होना चाहिए कि इसका एड्जॉर्प्शन प्राइमरी स्टेप हो भी सकता हो और नहीं भी, पोर साइज पे डिपेंड करता है। और डिजॉर्प्शन आपने सुन लिया होगा। एक टर्म और एनसीईआरटी की टर्म है ये, आपने सुना होगा सोर्प्शन। क्या सुना होगा जी? सोर्प्शन। क्या होता है सोर्प्शन? देखिए पहले definition, when adsorption and absorption takes place, takes place simultaneously, simultaneously, the process is called या termed as called sorption. क्या है सुनिए, जहां पे एड्जॉर्प्शन भी हो और एब्जॉर्प्शन भी हो और बार बार हो, साइमल्टेनियसली एक के बाद एक हो, यानी कि देखो ये सॉलिड का सरफेस, ये गैस यहां बैठिंग अंदर जाइंग, बैठिंग अंदर जाइंग, कभी बाहर आइंग, बैठिंग अंदर जाइंग, बैठिंग अंदर बाहर अंदर बाहर, ऐसे होइंग, तो उस प्रोसेस को अलग नाम दे दिया उन्होंने। क्या बोल दिया उसको? बोल दिया जी सोर्प्शन।
क्या बोल दिया जी? सॉर्प्शन। I think यहां तक आपको बातें क्लियर हो गई होंगी, समझ में आ गई होंगी। अगर कोई चीज रह गई है आप पूछ सकते हैं, बेझिझक कोई भी चीज आप पूछ सकते हैं। नहीं पूछ रहे तो थोड़ा आगे चलते हैं, अगर पूछ रहे हैं तो पूछ सकते हैं। <clears throat> बेहद ही कमाल की चीज है जी, कमाल है मतलब। अब देखो, अब मैकेनिज्म थोड़ा सा कोशिश करते हैं इसकी, मैकेनिज्म कैसे होगी। मैकेनिज्म पहली बात, एब्जॉर्प्शन, एडजॉर्प्शन, सॉरी एडजॉर्प्शन जब हम डिस्कस करते हैं, या तो सॉलिड के सरफेस पे गैस लेके आएंगे या लिक्विड के सरफेस पे गैस लेके आएंगे, उसी को एडजॉर्प्शन नाम दे देंगे, वही सरफेस का एक फिनोमिना हो जाएगा। सुनिएगा, सबसे पहले बात करते हैं, मैं लेके आता हूं लिक्विड के सरफेस पे किसको, गैस को। किसको लेके आता हूं? गैस को। अब सुनिएगा ध्यान से, सुनिएगा, देखिएगा, ये मान लीजिए कोई भी कंटेनर है, क्या है जी? कंटेनर, और इसमें लिक्विड डालिंग, ये रहा लिक्विड आइंग, ये लिक्विड आइंग, दो पॉइंट कंसीडर कर लिए, एक यहां पे और एक कहीं यहां पे। इस पॉइंट की बात करूं, यहां फोर्स यहां भी लगेगी, यहां लगी है तो यहां भी ट्यों ट्यों ट्यों, मतलब एक फोर्स जिस डायरेक्शन में लगेगी उसकी अपोजिट डायरेक्शन में भी फोर्स लग रही होगी, तो उसे क्या कर देगी, उसे बैलेंस कर देगी। यानी कि इसको इधर खींचूं, इधर खींचूं, बिल्कुल एक दम लगाऊं, फोर्स इधर भी उतना ही उधर भी उतना ही, ये यहीं रहेगा। अगर इस साइड ज्यादा लगा दूं, राइट हैंड ट्यों गया, लेफ्ट ज्यादा लगा दूं, ट्यों वहां गया, यानी कि फोर्स दोनों क्या लगी, इक्वल लग रही है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फोर्स है, तो वे पार्टिकल क्या है, एक जगह पर रहेगा, स्टेबल फोर्स इसे मिल रही होगी। ठीक है जी। अगर मैं यहां बात करूं, ये क्या है जी, ये है जी लिक्विड, कोई भी लिक्विड, और ऊपर क्या है जी, गैस घूम रही है अपने वातावरण में, गैस ही एनवायरनमेंट में। इस पार्टिकल को नीचे की तरफ फोर्स लगेगा, यहां लगेगा, यहां ट्यों ट्यों, इस फोर्स को बैलेंस कर दिया इस वाले ने, <clears throat> लेकिन नीचे फोर्स है, ऊपर कोई फोर्स नहीं है। अक्सर मैंने लोगों को यह गलती करते हुए देखा है, क्या अभी मैंने बोला वही बात, डाउनवर्ड फोर्स लग रही है, ऊपर कोई फोर्स नहीं लग रही है। जी आप गलत है, सुनिए <clears throat> नीचे क्या है, सबसे पहले ऊपर देखो, ऊपर क्या है, गैस, और नीचे क्या है, लिक्विड। यानी कि गैस के पार्टिकल दूर दूर होते हैं, लिक्विड के पार्टिकल थोड़ा इससे पास पास होते हैं। ये पार्टिकल पास पास है। दूसरी बात, इसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है जी, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होती है? ज्यादा होती है, हाई होती है। किसके कंपैरिजन में? किसके कंपैरिजन में? गैस के कंपैरिजन में। यानी कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा तो नीचे ज्यादा खींचेंगे, ऊपर क्या है? गैस, गैस है तो ऊपर कम खींचेगी, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम लगाएगी, पार्टिकल क्या उसके दूर दूर है, उसकी एंट्रोपी बोल सकते हैं आप ज्यादा है। क्या बोल सकते हैं? एंट्रोपी क्या है? ज्यादा, रैंडमनेस मतलब घूमते रहेंगे इधर। अगर इसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है तो नीचे की तरफ फोर्स लगेगी ज्यादा और गैस ऊपर है, यहां पे फोर्स लगेगा तो सही ऊपर की साइड, गैस है कम लगाएगा, कम फोर्स लगेगा, तो फोर्स इस पॉइंट पे क्या हो गया? अनइक्वल फोर्स। क्या हो गया जी? Unequal force of attraction. Unequal force लगा। अब सुनिए होगा क्या, इस पॉइंट को ऐसा लगेगा जैसे तुझे ये सरफेस पे बैठा हुआ, जैसे तुझे कोई नीचे की तरफ खींच रहा है। क्यों? क्योंकि लिक्विड है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होगा, ज्यादा खींचेगा, और इसको नीचे की तरफ फील होगा जब खींच रहा है, उसे क्या बोला जाएगा? सरफेस टेंशन। टेंशन क्रिएट होगी और ये सरफेस पे है, नीचे खींच रहा है, तो इसी को बोला जाता है <coughs> सरफेस टेंशन। क्या बोला जाएगा जी? Surface tension. ठीक है जी, I think यहां तक बात आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है जी, एंट्रोपी ज्यादा बोल सकते हैं, पार्टिकल दूर दूर है, इसमें पार्टिकल पास पास है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है, नीचे की तरफ फील हो रहा होगा कि तुझे कोई नीचे की तरफ खींच रहा है। ठीक है जी, ये था छोटी सी बात। अब थोड़ा और आगे चल देते हैं। ये किसकी बात थी? ये लिक्विड और किसकी बात थी? गैस। अब बात कर देते हैं सॉलिड और गैस के मैकेनिज्म की। आओ बात करते हैं। आओ हम क्या लेंगे, सॉलिड के सरफेस पे एक गैस को लेके आएंगे। किसको लेके आएंगे? गैस पे। देखिए मान लीजिए मैं कुछ ऐसा बना देता हूं, ये बना दिया जी, ठीक है जी। ये जो खाली साइड है, ये कोने हैं, ये बाहर जितने आपको दिख रहे हैं, इस पे क्या है, इन्हें बोलेंगे एक्टिव साइट, रेजिडुअल फोर्स। क्या बोला जाएगा? Residual force. ये सॉलिड है, यहां पे गैस आके बैठेंगी, इस साइड को क्या कर लेगी, भर देंगी। कुछ गैस खाली भी होंगी, कुछ वैकेंट साइट भी होंगी, अनऑक्यूपाइड साइट बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? Unoccupied site, residual force. अब देखिए मान लीजिए ये यहां पे बैठे हुए थे, कितने बैठे हुए थे, यहां से चालू कर दीजिए, one two three four five six seven eight nine ten, यानी कि दस गैस के मॉलिक्यूल इसके सरफेस पे आके बैठ सकते थे।
अब सुनिए क्या हुआ, मान लीजिए मैं इसको यहां से ब्रेकिंग कर दूं, क्या कर दूं, ब्रेक कर दिया बीच में से। अब देखो कैसे होगा, एक ये डंडा और ये डंडे कितने, एक दो तीन, तीन डंडे, ट्यूं ट्यूं ट्यूं। अब साइट काउंट कीजिए, ट्यूं ट्यूं, ये सारी साइट है, ये रही जी साइट सारी, और नीचे भी ऐसा ही होगा, ये डंडा ट्यूं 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 तीन। अब देख लीजिएगा ट्यूं ट्यूं ट्यूं, यहां से काउंट कीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसमें आठ, नीचे भी आठ, देखो नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। ओ my God, इसमें टोटल एक्टिव साइट थी दस। जब मैंने इसको बीच में से ब्रेक किया, यहां कितनी होगी, सिक्सटीन, सोलह, यानी कि एक्टिव साइट क्या होगी, बढ़ गई। अब सुनिए कमाल की बात, जब हम हाइड्रो, देखो ग्यारहवीं क्लास में कुछ तो देखा होगा आपने, कुछ तो थोड़ा बहुत होगा और नहीं होगा कोई नहीं बता दूंगा, हाइड्रोजनेशन वगैरह, एडिशन ऑफ एच टू पढ़ा होगा, कुछ ऐसी बातें, यानी कि कोई भी एल्कीन या एल्काइन लेते थे हम और उसमें क्या करते थे, यहाँ पे पीडी पीटी कुछ भी निकिल ले लो और एच टू का इसके साथ एडिशन करवाते थे या फिर राने निकिल डालते थे, तो क्या होता था, ये एच टू गैस यहाँ पे आती थी और ये बॉन्ड टूट जाते थे और एच टू का यहाँ पे एडिशन हो जाता था। अब सुनिए राने निकिल होता क्या है, राने निकिल, राने निकिल का कुछ मतलब नहीं होता, निकिल को पाउडर की फॉर्म में रखा जाता है। किसकी फॉर्म में? पाउडर, मतलब छोटे छोटे टुकड़े, ट्यों ट्यों, बड़ा निकिल है ना, छोटे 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 तोड़ दिए जाएंगे। क्यों तोड़ दिए गए? छोटे तोड़ने के बाद उसमें नंबर ऑफ एक्टिव साइट बढ़ जाएंगी और नंबर ऑफ एक्टिव साइट बढ़ जाएंगी तो गैस आके उस पर अटैक कर देगी, चिपक जाएगी, एड्जॉर्ब हो जाएगी, यानी कि एक्टिव साइट बढ़ जाएंगी। इसलिए राने निकिल यानी कि पाउडर फॉर्म में ज़्यादा यूज किया जाता है। ये मान लीजिए निकिल है, इस पे आके कौन बैठ जाती है? गैस। ये डिटेल में डिस्कस करेंगे, कुछ समय तक आप रुकिए, कुछ टाइम आप रुकिए, ऑर्गेनिक में डिटेल में चलेंगे इन बातों को, ठीक है जी। ये I think आपको समझ में आ गया होगा। सॉलिड और गैस था, इससे पहले क्या था, लिक्विड के सरफेस पे गैस आके बैठी थी, ठीक है जी। अब एनर्जी की चर्चा कर लेते हैं, जो एनसीईआरटी में आपको खूब आ रहा होगा, खूब सता भी रहा होगा कि मैकेनिज्म कैसे बनाएं, कैसे एनर्जी का पता लगाएं। टुच्ची सी बात है जी, मैकेनिज्म में देखो कैसे पता है। Delta G is equal to delta H minus T delta S. Thermo में ये फार्मूला आपने रटा होगा या पढ़ा होगा, हमने डिटेल में डिस्कस भी किया था। थर्मो में इसमें क्या कहता है, डेल्टा जी क्या है, Gibbs free energy, delta H हमने बोला था enthalpy, T temperature, S entropy, ठीक है जी। अब सुनिएगा, अब डेल्टा जी की वैल्यू क्या है? नेगेटिव है। क्यों नेगेटिव है? क्यों पता है हमें नेगेटिव है? क्योंकि रिएक्शन क्या है? स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, ये रिएक्शन चल रही है, इट मींस डेल्टा जी की वैल्यू क्या है? नेगेटिव, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है। ठीक है जी। अब ये स्पॉन्टेनियस है, ये डेल्टा जी नेगेटिव होगा। अब ये रिएक्शन क्या था, गैस के पार्टिकल मूव कर रहे थे, लेकिन गैस के पार्टिकल आके एकदम बैठेंगे, एंट्रोपी रैंडमनेस एकदम क्या हो जाएगी, घट जाएगी, कम हो जाएगी। तो डेल्टा एस की वैल्यू, अरे सुनो, डेल्टा एस की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव हो जाएगी। पार्टिकल गैस के आगे बैठेंगे तो डेल्टा एस की वैल्यू नेगेटिव होगी। अब सुनिए, ये नेगेटिव क्या है जी, ये नेगेटिव और ये नेगेटिव, ओवरऑल ये वैल्यू क्या हो जाएगी, इस वैल्यू को बना देंगे पॉजिटिव। यानी कि इसको मैं लिखूं तो कैसे लिख पाऊंगा, देखो देखो ध्यान से, delta G is equal to delta H plus T delta S. इस फैक्टर का कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा अब इस पे। क्यों? क्योंकि डेल्टा जी नेगेटिव कब होगा, केवल और केवल तब होगा जब डेल्टा एच की वैल्यू नेगेटिव होगी। क्या होगी? डेल्टा एच की वैल्यू नेगेटिव, बट ये सफिशिएंट कंडीशन नहीं है। क्यों? मान लो अगर ये है, क्या है जी, दोबारा delta G is equal to delta H plus T delta S. Delta G की वैल्यू होनी चाहिए <coughs> नेगेटिव, क्योंकि रिएक्शन क्या है, स्पॉन्टेनियस, यानी कि इसकी वैल्यू मैं नेगेटिव मान लेता हूं होगी। मान लो इसकी वैल्यू माइनस पांच है और इसकी वैल्यू प्लस दस है, तो उत्तर किस में आएगा, प्लस पांच उत्तर आएगा। इट मीन्स ये वैल्यू नेगेटिव तो होनी ही होनी चाहिए। दूसरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या है, डेल्टा एच का मैग्नीट्यूड किसका, इधर देखो, डेल्टा एच का मैग्नीट्यूड टी डेल्टा एस जो भी वैल्यू आती है इससे क्या होना चाहिए, ज्यादा। क्या होना चाहिए ज्यादा, मैग्नीट्यूड। ठीक है जी, delta H negative as well as magnitude of delta H must be greater than T delta S. Enthalpic factor, entropic factor इसी को बोलते हैं कि कब कौन डोमिनेट करेगा। ये एंथैल्पिक फैक्टर, एंट्रोपिक फैक्टर थोड़ा लेटर यानी कि बाद में डिस्कस करेंगे, थोड़ा और डिटेल में पढ़ेंगे। अभी के लिए यह लफड़ा है, यह लफड़ा ध्यान में रखें। देखो कुछ नहीं है, अरे कुछ नहीं है, देखो दोबारा देखो, देखो दोबारा, यह समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो दोबारा देखो। बिल्कुल टुच्ची सी बात है, टुच्ची सी बात है, टुच्ची सी।
जिसको कुछ समझ में नहीं आया देखो, delta G is equal to delta H minus T delta S. इसको लिखो गर्ल, ठीक है जी, जी से गर्ल इक्वल टू क्या है, हॉट है, क्या है जी, हॉट से, यानी कि गर्ल हॉट है, बराबर का निशान आ गया, ठीक है जी। टेम्परेचर है, टेम्परेचर को चेंज नहीं करोगे, एनर्जी को ही चेंज करना है, यानी कि ये क्या है, एंथैल्पी डेल्टा एच, ओ की जगह लगाओ माइनस साइन, <coughs> यहां पे क्या लिखेंगे, टेम्परेचर पे कोई फर्क नहीं, डेल्टा एस इसको चेंज कर दो और ये डेल्टा जी, यही क्या है, फार्मूला है। और हमें क्या चाहिए, डेल्टा जी की वैल्यू क्या चाहिए, नेगेटिव, और डेल्टा जी नेगेटिव होगा तो रिएक्शन क्या होगी, स्पॉन्टेनियस, ठीक है जी। अब डेल्टा एस की वैल्यू नेगेटिव आ गई क्योंकि गैस के पार्टिकल मूव कर रहे थे और एकदम बैठ गए, ठीक है जी। और ये बैठ गए तो ओवरऑल वैल्यू यहां पे क्या हो जाएगी, ओवरऑल वैल्यू पॉजिटिव हो जाएगी। ओवरऑल वैल्यू पॉजिटिव हो गई तो डेल्टा एच को नेगेटिव होना चाहिए, प्लस उसका मैग्नीट्यूड टी डेल्टा एस से भी ज्यादा होना चाहिए, ठीक है जी। ये बहुत आसान कहानियां थी, ठीक है जी। I think इतना आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही मजेदार चैप्टर है, आगे तो मजा ही आ जाएगा इसमें, अब तक तो कुछ खास नहीं था, ठीक है जी।